हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी का online study zone में। इस वीडियो में बात करेंगे Bpsc के लिए सेट नंबर थ्री, ठीक है। इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने दो सेट देखा है जिसमें काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस किया हूँ। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो जा करके बाकी के दो सेट्स को ज़रूर देखें। इस सेट्स में आपको थर्टी क्वेश्चंस दिए जाएंगे। ये हमारा मिनी सेट्स चल रहा है क्योंकि एग्जाम्स के टाइम पे थोड़ा सा रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। तो जो भी आपने पढ़ रखा है बस आप यहाँ पे टेस्ट लगा करके पता कर सकते हैं कि आपने क्या पढ़ा है और क्या एग्जाम्स में आपको क्या देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो बस इस वीडियो को एंड तक देखिए और जो भी आपकी स्कोरिंग रहती है नीचे कमेंट्स करके बताइए कि आउट ऑफ थर्टी से आपकी स्कोरिंग क्या रहती है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है कि उपराष्ट्रपति के संबंध में यहाँ पे कुछ पॉइंट्स बताना है आपको कि सही क्या होगा उपराष्ट्रपति से रिलेटेड। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि उपराष्ट्रपति जो होता है वो संसद सदस्य नहीं होता, ठीक है। ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन दिया गया कि हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के खंडर निम्नांकित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? देखिए जो हड़प्पा है वो रावी नदी, ठीक है, हड़प्पा जो बसा था वो रावी नदी के किनारे, जबकि मोहनजोदाड़ो जो बचा था वो सिंधु नदी के किनारे। यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ए और बी दोनों होना चाहिए, तो ऑप्शन हम ई को टिक करेंगे, एक या एक से अधिक। बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया गया कि पद्मश्री से सम्मानित किस कुचिपुड़ी नृत्यांगना का चौंसठ वर्ष की आयु में निधन हो गया, हाल ही में निधन हुआ है। तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा क्या, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, Shobha Naidu, option D right answer है। क्वेश्चन नंबर फोर में कह रहा है कि राष्ट्रीय आय समिति का गठन किस वर्ष हुआ था। देखिए राष्ट्रीय आय समिति का जो गठन हुआ था वो उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो क्वेश्चन कह रहा है कि पहले वित्त आयोग का गठन हुआ था। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पे पहली बार आए और इस वीडियो को आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन रखें। देखिए बात करते हैं सही आंसर का, तो करेक्ट आंसर होगा उन्नीस सौ इक्यावन। वित्त आयोग की बात करें तो वित्त आयोग का गठन दो सौ अस्सी अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है पाँच वर्ष के लिए, ठीक है। तो सही आंसर होगा उन्नीस सौ इक्यावन में फर्स्ट टाइम गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या दिया गया, किसने कहा था कि कर्ज जमा की संतान है और जमा कर्ज की संतान है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए को टिक करेंगे, केन्स ने कहा था, ठीक है, केन्स ने कहा था, ऑप्शन ए सही होगा। सेवन क्वेश्चंस में क्या दिया गया कि किस समय महात्मा गांधी के सहयोगी रह चुके, या सॉरी किसी समय यहाँ पे होना चाहिए था, किसी समय महात्मा गांधी के सहयोगी रह चुके पर उनसे अलग होकर एक आमूल परिवर्तनवादी आंदोलन चलाया जिसका नाम क्या था, आत्मसम्मान आंदोलन। क्वेश्चंस डायरेक्ट ये भी पूछा सकता है कि आत्मसम्मान आंदोलन किसने स्टार्ट किया था।
तो देखिए आत्मसम्मान आंदोलन स्टार्ट किया गया था, ऑप्शन बी को टिक करेंगे रामास्वामी नायकर, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाता है। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय फैजाबाद का नेतृत्वकर्ता जो थे अहमदुल्ला, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, ठीक है। लियाकत अली की बात करें तो ये इलाहाबाद से संबंधित थे, खान बहादुर खान दिल्ली से, ठीक है। तो ये सभी पॉइंट्स जो कि आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय के संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हम ऑप्शन डी को टिक करेंगे, आर्टिकल 249, ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। अगला प्रश्न में कह रहा है कि पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन किसने किया था? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो हम ऑप्शन ई को टिक करेंगे, ठीक है, ऑप्शन ई को टिक करेंगे। स्क्रीन पे आपको पिक्चर दिख रहा होगा, आप वहाँ पे आसानी से क्लियरली पढ़ सकते हैं कि इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था। एक्चुअली ये म्यांमार में किया गया था, तो इसको आप अच्छे से पढ़ करके समझ सकते हैं। तो फिलहाल करेक्ट आंसर ऑप्शन ई को टिक करेंगे कि उपरोक्त में से कोई नहीं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, पालघाट निम्नलिखित में से किन राज्यों को जोड़ता है? पालघाट जो दर्रा है वो निम्नलिखित में से किन राज्यों को जोड़ता है? तो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है, ठीक है, कोचिन और कोयम्बटूर को ये जोड़ता है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि वलन क्रिया किसका परिणाम है? वलन क्रिया किसका परिणाम है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि पर्वत निर्माणकारी बल, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? तो देखिए सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, शिवदयाल साहब, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि राजा राम मोहन राय के ब्रह्म समाज के विरुद्ध कलकत्ता में धर्म समाज की स्थापना की गई, उसका संस्थापक कौन थे? यानी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि धर्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो धर्म समाज जो है वो किसके विरोध में चलाया गया था? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा स्टार्ट किया था, ब्रह्म समाज के विरोध में चलाया गया था। धर्म समाज का जो संस्थापक थे वो थे राधाकांत देव, ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य में दुनिया की पहली ट्राम लाइब्रेरी शुरू की गई? ट्राम लाइब्रेरी शुरू की गई है, बताइए किस स्टेट में? तो सही आंसर हो जाता है ऑप्शन सी को टिक करेंगे, पश्चिम बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि हाल ही में कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 के लिए चुना है?
Word of the year 2020 यानी 2020 का जो वर्ड ऑफ द ईयर है किसके द्वारा? तो कैम्ब्रिज डिक्शनरी के द्वारा। सही आंसर होगा ऑप्शन सी क्वारंटाइन, ठीक है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे क्वारंटाइन को। अगला प्रश्न दिया गया है कि किस राज्य ने महिलाओं को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने सहित अन्य उद्देश्यों को लेकर के एक विशेष अभियान आवाज़ शुरू किया है? तो आवाज़ जो अभियान है वो शुरू किया है किस स्टेट के द्वारा? तो सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, राजस्थान के द्वारा। इसके बारे में कुछ पॉइंट्स यहाँ पे आप इसको अच्छे से पढ़ करके समझ सकते हैं, जैसे कि राजस्थान में बढ़ रहे महिला उत्पीड़न व दुष्कर्म के मामलों को रोकने के लिए पुलिस ने action against related crime and awareness for justice के तहत इस अभियान यानी आवाज़ अभियान को शुरू किया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 रिपोर्ट के अनुसार 107 देशों की लिस्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को स्थान मिला है चौरानवे स्थान, ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न ये बनता है कि झूम कृषि अभी भी कहाँ प्रचलित है? देखिए झूम कृषि की अगर हम बात करें तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ई को टिक करेंगे, एक या एक से अधिक, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, इन तीनों जगह पे होता है। तो करेक्ट आंसर हम फिलहाल ऑप्शन ई को टिक करेंगे, एक या एक से अधिक। क्लियर। चलिए, भारत में दास प्रथा समाप्त करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो देखिए भारत में दास प्रथा समाप्त करने का जो श्रेय दिया जाता है लॉर्ड एलेनबरो को दिया जाता है, ऑप्शन बी। 1843 में इन्होंने जो कि इस कह सकते हैं कि दास प्रथा को समाप्त किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया जा रहा है, निम्नलिखित कथनों में असत्य कथन को बताइए। बताइए कि इनमें से कौन सा कथन जो कि वो असत्य है। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी को टिक करेंगे, राष्ट्रीय युवा दिवस राजीव गांधी से संबंधित है, जो कि ये पॉइंट गलत है। राजीव गांधी से नहीं, यहाँ पर राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद के जयंती के अवसर में 12 जनवरी को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हम ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा कि लैब्राडोर को, सॉरी, लैब्राडोर की ठंडी धारा और गल्फ स्ट्रीम की गर्म धारा कहाँ एक दूसरे से मिलती है। यहाँ से दो क्वेश्चन ध्यान रखना है। पहला पूछा जा सकता है कि लैब्राडोर किस प्रकार की धारा है, तो ये ठंडी जलधारा है। गल्फ स्ट्रीम किस प्रकार की धारा है, तो ये आपका गर्म जलधारा है। तो ये दोनों पॉइंट्स आपको याद रखना है। ये दोनों कहाँ पर मिलते हैं, तो सही आंसर होगा कि उत्तरी अमेरिका के पूर्व उत्तर पूर्वी तटों पर, ऑप्शन ए को टिक करेंगे, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भूपर पट्टी पर पाए जाने वाले विभिन्न तत्वों की मात्रा का सही अवरोही क्रम क्या है। सही अवरोही क्रम क्या है? अवरोही क्रम का मतलब यहाँ पे घटते क्रम में होना चाहिए। तो सही आंसर होगा देखिए ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम और लोहा। ये राइट आंसर होगा, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है?
शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि के रूप में यकृत को जानते हैं, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर होगा। सबसे छोटी ग्रंथि के रूप में कौन होती है? सबसे छोटी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि होती है, जिसको मास्टर ग्लैंड कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली को क्या कहते हैं? तो ध्यान दीजिए कि मनुष्य के मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बाहरी जो झिल्ली होता है उसको हम लोग ड्यूरामीटर कहते हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की वायुमंडल में सामान्यतः सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है कितना प्रतिशत के फॉर्म में बताइए। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग को हमारा यह सेट्स जरूर अच्छा लग रहा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, कंजूसी ना करें, ठीक है। देखिए वायुमंडल में सामान्यतः सी ओ टू की जो मात्रा होती है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री प्रतिशत होता है। ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसी व्यक्ति के वास्तविक जीवन का आकलन किया जा सकता है। किसी व्यक्ति के वास्तविक जीवन का आकलन किस आधार पर किया जाता है? तो प्रति व्यक्ति आय द्वारा। ऑप्शन सी को टिक करेंगे, प्रति व्यक्ति आय द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्व का सर्वाधिक लवणीय झील कौन सा है? विश्व का सर्वाधिक लवणीय झील कौन सा है? तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए को टिक करेंगे, तुर्की का वान झील जो है वो सबसे अधिक लवणीय झील होता है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि वायोम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? वायोम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, जैरे नदी पर स्थित है। ऑप्शन डी को टिक करेंगे, जैरे नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्या दिया गया कि पहला मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री ने तैयार किया था? मानव विकास सूचकांक जो है वो किस अर्थशास्त्री के द्वारा तैयार किया गया था? तो right answer will be option B, Mahbub ul Haq के द्वारा। ये पाकिस्तान के अर्थशास्त्री थे। तो राइट आंसर यहाँ पे बी को टिक करेंगे। तो देखिए आज की इस वीडियो में थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू थे। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये छोटा सा सेट अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। पहली बार आए चैनल पे Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन रखें ताकि इसी तरह की और भी अपडेट्स आपको मिलती रहे। हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day. दोस्तों मैं आपको छोटा सा एक अपडेट बताना चाहता हूं कि Unacademy पे हमारी टीम की तरफ से विजय BPSC 10 month foundation batch start हुआ है, जो कि Bpsc प्रीलिम्स और मेंस के लिए होगा। और ये बैच आपका स्टार्ट हुआ है जस्ट दो दिन पहले 15 दिसंबर से, और इस बैच की एंडिंग जो डेट होगी वो 10 जुलाई से होगी। इंग्लिश बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, मैंने आपको कल बताया था। अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं तो नीचे लिंक दिया गया, आप जाकर के इस लिंक को चेक कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप हमारे रेफरल कोड का यूज़ करते हैं Niranjan10, तो आपको कोर्सेज परचेज करने में 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो Niranjan10 कोड का यूज़ कर सकते हैं।